एक successful doctor बनने के लिए मैंने 10 साल मेहनत की लेकिन ये मेहनत ही मेरे लिए अभिशाब बन जाएगा ये मुझे पता नहीं था मुझे लगता था जिन कारणों से मैं एक सफल डॉक्टर बना उनी कारणों से मैं एक सफल डाइगनोस्टिक बिजनस भी कर लूँगा ये अंतिता है एक गलत फैमी साबित होई जादा से जादा दस गंटे ओवर पीरिट ऑफ टाइंग दस गंटे से जादा कोई भी व्यक्तिकाम नहीं कर सकता और एक दस गंटे में मैं कितने मरीज देख सकता था इतने लोगों की सेवा कर सकता था मतलब किसी चीज में अच्छा होना अगर आपका टैलेंट है वो एक अलग चीज है पर उसका एक बिजनस खड़ा करना कंप्लीटली अलग चीज है कंप्लीटली अलग टैलेंट उसके लिए लगता है मैंने देखा कि इस बिजनस को खड़ करो और अच्छा काम करो but ultimately employee तो employee है मुझे समझ में आया कि ये सब कुछ करते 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 मेरी family और personal life disturb हो रही थी business में successful हो रहा था लेकिन मेरी personal life disturb हो रही थी और family life disturb हो रही थी जिनके लिए ये सब मैं कर रहा था my family वही सबसे आदा दुखी रहते थे क्योंकि उनके लिए मेरे पास time नहीं था उनके लिए मेरे पास energy नहीं रहती थी और धीरे धीरे एक और बड़ी भयानक चीज मेरे साथ होने लग गई इन दीगर कामों में उल्जे रहने के मेरा कभी-कभी irritation उनी लोगों पे होने लग गया जो कि मेरे अमनद आता थे यानि कि मेरे patients मेरे customers मुझे समझ में आ गया कि मैं अपने ही business का एक बंदुआ मज़़ूर बन गया था और अब समय आ गया था कि मैं अपने business को automate करूँ ताकि मेरा business मेरे absence में भी चल सके तो खुद अच्छा होना एक अलग चीज होती है और एक automated business बनाने के लिए completely अलग systems और तरीके जो है वो अपनाने पड़ते हैं और वो मैंने ढूड़ना शुरू किया कि business को automate कैसे किया जाता है मैंने लाखों रुपए खर्च किये बहुत time खर्च करके अलग-अलग trainers से, किताबों से, अलग-अलग माध्यम से मैंने सीखना शुरू किया कि business को automate कैसे किया जाता है और उससे मुझे पता चला कि business को automate करने का मेरे अच्छे doctor होने से कोई लेना देना नहीं है, completely अलग चीज़े लगती है मैं अपने business का खुद ही बंद हुआ मजदूर बंगया था और उसमें से बाहर निकलने के लिए business को automate करना अत्यनत आवश्च था और जब मैं business को automate कर सका, इसमें मुझे समय लगा तो जो free time मुझे मुझे मिला, उससे मुझे फिर आश्यर जनक achievements मेरे हुए मैंने तीन बार Guinness World Record बनाया है, longest marathon speech के लिए मेरा golden book of world records है, cycling में, youth empowerment का काम जिसका मुझे शौक था मुझे मैं करने लगा हूँ, उसके लिए मुझे national level का award मिला, state level का award मिला for work done on youth empowerment और अपने business को automate करने के बाद अश्यर जजनक धनंग से मैं अपने business को और expand कर सका क्योंकि मेरे पास समय था business के ऊपर काम करने के लिए, पहले में business के अंदर काम करते करते ही completely चुक गया था, completely जो ठक गया था और ये सब जो achievements हुए, ये सब जो मैंने बहुत सारा पैसा कर्च करके और बहुत सारा समय लगा करके जो मैं सीखा, अब मैं आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ, और एक course के रूप में आप भी अपने business को automate कर सकते हैं, अगर कुछ basic science और art की चीजें इसमें जो लगती हैं अगर आप वो समझ ले तो, और यही मैं आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ जिससे मेरा जो इतने समय का लंबा struggle था अपने business को automate करने का, वो मैं आपको सिखा सकते हैं तो आईए, मिलते हैं इस course में, जो struggle मैंने face किया, उससे जो मैंने सीखा, वो आपको मैं सिखाने वाला हूँ आपके साथ में मैं वो कुछ principles शेर करने वाला हूँ business automate करने के लिए तो आईए, मिलते हैं इस program में, जिसका नाम है The Clockwork Entrepreneur सभी detail उपर के description में, नीचे comments में आपको मिल जाएंगे आईए, उस link को click कीजे और register कर लिजे The Clockwork Entrepreneur के लिए और मैं आपसे मिलूँगा इस पांच दिन के शांदार program में